अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम सातवीं जमात मज़मून रियाज़ी में मुस्तकीम तनासुब और माकूस तनासुब इस सबक के मश्की सेट 37 के सवालात हल करेंगे। इस मश्की सेट का ये दूसरा पार्ट है। इसी तरह इस सबक का ये दूसरा वीडियो है। मश्की सवालात 37 Part 2। सवाल नंबर 3, रोज़ाना 13 किलोग्राम 500 ग्राम इजाफी खुराक 9 गायों को दरकार हो तो इस तनासुब से 12 गायों को कितनी खुराक दरकार होंगी। यहाँ पर हमें 9 गाय को दरकार खुराक कितनी लगती है वो दिया हुआ है। हम यहाँ पर लिख देंगे कि 9 गाय को दरकार खुराक 13 किलोग्राम और 500 ग्राम है, तो इसे हम इस तरह भी लिख सकते हैं 13.5 किलोग्राम। इसी तरह आगे हमें मालूम करना है कि 12 गाय को कितनी खुराक दरकार होंगी, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 12 गाय की खुराक बराबर क्या, यानी मालूम करना है। तो यहाँ पर हम फ़र्ज़ कर लेंगे कि 12 गाय की खुराक एक्स किलोग्राम है। अब यहाँ पर गाय की तादाद और खुराक दोनों मुस्तकीम तनासुब में है, इसलिए इसकी निस्बत होंगी 9 निस्बत 13.5। अब सवाल को हम आगे हल करते हैं। निस्बत को हम कसर में भी लिख सकते हैं, 9 निस्बत 13.5 यानी नौ बटे तेरह अशरिया पाँच। अब यहाँ पर हमने शुमार कुनिंदा में तादाद लिए और नसब नुमा में दरकार खुराक लगने वाली खुराक लिए। अब यहाँ पर ये निस्बत मुस्तकिल है, इसलिए ये बराबर होंगी 12 गायों की दरकार खुराक यानी बारह बटे एक्स। अब इस मसावात को हम हल कर लेंगे, यानी इनकी पहले हम तिरछी ज़रब करते हैं, 9 ज़रब एक्स ये बराबर होगा 12 ज़रब तेरह अशरिया पाँच। इसे मज़ीद हल करते हैं, एक्स की कीमत मालूम करना है, एक्स को जगह पर रहने देते हैं, ये बराबर है तेरह अशरिया पाँच ज़रब बारह बटे यहाँ पर 9 शुमार कुनिंदा में था, तरफैन की दूसरी जानिब जाने पर नसब नुमा में आएगा। अब यहाँ पर हम 9 से तेरह अशरिया पाँच को तकसीम करते हैं तो जवाब आता है एक अशरिया पाँच। अब हमारे पास x बराबर बाकी बचा है एक अशरिया पाँच ज़रब बारह, इन दोनों की ज़रब करेंगे तो जवाब आएगा 18, यानी 18 किलोग्राम खुराक दरकार होंगी। यहाँ पर ये तीसरा सवाल मुकम्मल हुआ। आइए चौथा सवाल देखते हैं। 12 क्विंटल सोयाबीन 36,000 रुपये में मिलता है तो 8 क्विंटल सोयाबीन की कीमत मालूम कीजिए। हमें यहाँ पर दिया हुआ है 12 क्विंटल सोयाबीन की कीमत 36,000 रुपये, हम लिख लेंगे। इसी तरह से हमें मालूम करना है 8 क्विंटल सोयाबीन की कीमत। हम यहाँ पर फ़र्ज़ कर लेते हैं कि 8 क्विंटल सोयाबीन की कीमत एक्स रुपये है। अब यहाँ पर वज़न और कीमत ये दोनों मुस्तकीम तनासुब में है, इसलिए इसकी निस्बत हम यहाँ लिख देंगे बारह निस्बत छत्तीस हज़ार। अब इस निस्बत को हम हल करने के लिए कसर में लिखते हैं बारह बटे छत्तीस हज़ार। यहाँ पर निस्बत मुस्तकिल रहेंगी, इसलिए ये बराबर होगा आठ क्विंटल की कीमत एक्स रुपये यानी आठ बटे एक्स। अब इस मसावत को हम तिरछी ज़रब करके हल कर लेते हैं। बारह ज़रब एक्स ये बराबर होगा आठ ज़रब छत्तीस हज़ार या छत्तीस हज़ार ज़रब आठ। एक्स मालूम करना है, एक्स जगह पर रहने देते हैं, ये बराबर है छत्तीस हज़ार ज़रब आठ बटे बारह। अब बारह से छत्तीस हज़ार को तकसीम करते हैं तो बारह एका बारह, बारह तिया छत्तीस, बचे यहाँ पर तीन सिफर यानी तीन हज़ार। तो x बराबर हासिल हुआ तीन हज़ार ज़रब आठ। तीन हज़ार ज़रब आठ ये बराबर होगा चौबीस हज़ार के, यानी आठ क्विंटल सोयाबीन की कीमत चौबीस हज़ार रुपये होगी। इस तरह से ये चौथा सवाल हल करेंगे। पांचवा सवाल भी बिल्कुल इसी तरह से है। अगर दो मोबाइल की कीमत सोलह हज़ार रुपये हो तो तेरह मोबाइल खरीदने के लिए कितने रुपये दरकार होंगे? जो दिया हुआ है पहले वो लिख देते हैं। दो मोबाइल की कीमत सोलह हज़ार रुपये यहाँ पर हम लिख देंगे। हमें मालूम करना है तेरह मोबाइल की कीमत, तो तेरह मोबाइल की कीमत बराबर क्या, जो मालूम करना है उसे फ़र्ज़ कर लेते हैं। तेरह मोबाइल की कीमत एक्स रुपये है। अब यहाँ पर तादाद और कीमत दोनों मुस्तकीम तनासुब में है, यानी इनकी निस्बत होंगी दो निस्बत सोलह हज़ार। अब इस निस्बत को हम कसर में लिखेंगे यानी दो बटे सोलह हज़ार। यहाँ पर दोनों का तनासुब या निस्बत मुस्तकिल रहेंगी, यानी ये बराबर है तेरह मोबाइल की कीमत यानी तेरह बटे एक्स। अब इसकी हम तिरछी ज़रब कर देंगे यानी दो ज़रब एक्स ये बराबर होगा तेरह ज़रब सोलह हज़ार या सोलह हज़ार ज़रब तेरह। एक्स मालूम करना है तो एक्स को जगह पर रहने देते हैं। इधर है सोलह हज़ार ज़रब तेरह, दो शुमार कुरिंदा में था ज़रब के साथ, इसलिए तरफैन की दूसरी जानिब जाने पर नसब नुमा में आएगा। अब यहाँ पर दो से सोलह हज़ार को तकसीम करते हैं, दो एका दो, दो अठी सोलह, दो सिफर सिफर, दो सिफर सिफर, दो सिफर सिफर यानी आठ हज़ार। अब x बराबर हासिल हुआ आठ हज़ार ज़रब तेरह, तेरह ज़रब आठ हज़ार या आठ हज़ार ज़रब तेरह ये बराबर होगा एक लाख चालीस हज़ार, यानी यहाँ पर तेरह मोबाइल की कीमत एक लाख चालीस हज़ार रुपये होगी। इस तरह से हमने ये पांचवा सवाल समझे हैं। इसी के साथ मशकी सेट सैंतीस यहाँ पर मुकम्मल हुई। इंशाअल्लाह इसके बाद के वीडियो में हम Practice Set 38 का पहला पार्ट समझेंगे। अल्लाह हाफिज़।